सेवा जोहार साथियों, मैं राजा मरकाम और आप देख रहे हैं Khabar Gondwana. साथियों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं निमाड़ के रॉबिन हुड के नाम से मशहूर, जिनका नाम सुनते ही अंग्रेजी सेना की रूह कांप जाती थी, एक ऐसे महान क्रांतिकारी के बारे में जिनका नाम है भीमा नायक। भीमा नायक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान अंग्रेज़ों के खिलाफ एक ऐसी अपनी छाप छोड़ी थी कि भीमा नायक को अंग्रेजी सेना देखकर ही डर जाती थी। कहा जाता है कि आज़ादी की जंग में भीमा नायक ने अकेले अपने बलबूते अंग्रेजी सेना को हिलाकर रख दिया था। अंग्रेज भीमा नायक के नाम से ही कांपते थे। उन्होंने सभी आदिवासियों को एकजुट किया। भीमा नायक एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्हें निमाड़ क्षेत्र के क्रांतिकारियों में विशेष स्थान दिया जाता है। भीमा नायक का संबंध भील आदिवासी से है, जिनका जन्म मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले के पंचमोहाली नामक गांव में हुआ था और इनका जन्म वर्ष 1840 में हुआ था। भीमा नायक ने अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया था। भीमा नायक को रॉबिन हुड के नाम से भी जाना जाता था और उन्होंने आदिवासी समुदाय को एकजुट किया, जिससे स्वतंत्रता संग्राम की जंग में भीमा नायक ने अंग्रेजी शासन की सत्ता को हिलाकर रख दिया था। वर्ष अठारह सौ सत्तावन में भीमा नायक की शक्तिशाली टुकड़ी ने तीर कमान के द्वारा संघर्ष करके अंग्रेजों की नाक में दम कर दिया था। सेंधवा घाट संघर्ष का प्रमुख स्थल बना और 3000 लोगों के साथ भीमा, खाज्या नायक, मेवासिया, दौलत सिंह, कालू बाबा जैसे वीरों ने लड़ाई लड़ी। और इसी समय तात्या टोपे निमाड़ क्षेत्र या बड़वानी में आए और उस समय तात्या टोपे की मुलाकात भीमा नायक से हुई। निमाड़ परगना खानदेश में भीमा नायक की दहशत फैल गई थी। उन्होंने अंग्रेजों के इकहत्तर ठिकानों को नष्ट कर दिया था। जानकारी के मुताबिक शहीद भीमा नायक का कार्य क्षेत्र बड़वानी रियासत से लेकर महाराष्ट्र के खानदेश तक फैला हुआ था। वर्ष अठारह सौ सत्तावन में हुए अम्बापानी युद्ध में भीमा की महत्वपूर्ण भूमिका थी, जिसके साक्ष्य आज भी भीमागढ़ी पर देखे जा सकते हैं। अंग्रेजों ने भीमा नायक को पकड़ने में असफल रहे और भीमा नायक बड़वानी में आदिवासियों का नेतृत्व किया। अंग्रेज अंग्रेजी सेना के हाथ न लगने और पकड़ में न आने से भीमा नायक ने अंग्रेजी सेना की नाक में दम कर रखा था, जिसके कारण उन्होंने एक चाल चली और भीमा नायक के करीबी रहने वाले लोगों के साथ धोखाधड़ी करके भीमा नायक को 2 अप्रैल 1868 को सतपुड़ा के घने जंगल में जब भीमा नायक सो रहे थे, उस समय अंग्रेज़ों ने उन्हें पकड़ लिया और अंग्रेज़ सरकार द्वारा उनके खिलाफ दोष सिद्ध होने पर उन्हें पोर्ट ब्लेयर व निकोबार में रखा गया और आदिवासी समुदाय के इस योद्धा को अंडमान में काला पानी में 29 दिसंबर 1876 में फांसी दे दी गई। आदिवासी समुदाय से आने वाले इस महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को हर साल उनकी शहादत दिवस पर नमन किया जाता है और उनको याद किया जाता है। ऐसे थे हमारे महान जननायक भीमा नायक। उनकी कर्मस्थली ग्राम धाबा बावड़ी में स्मारक बनाया गया है। ऐसे महान स्वतंत्रता सेनानी को सत सत नमन एवं सेवा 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 जोहार। साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय सेवा, जय जोहार, जय आदिवासी।